फलन एफ ऑफ एक्स के वर्धमान या ह्रासमान ज्ञात करने की विधि। माना कि एक फलन y equal to f of x हमें दिया गया है और कहा गया है कि इस फलन का वर्धमान और ह्रासमान ज्ञात कीजिए। तो सबसे पहले स्टेप में हम एफ डैश एक्स का मान ज्ञात करेंगे, अर्थात इसका प्रथम अवकलज ज्ञात करेंगे। दूसरा स्टेप ये होगा कि f dash of x equal to zero के लिए इस समीकरण को हल करेंगे, अर्थात प्रथम अवकलज का जो मान हमें प्राप्त हुआ है उसे इक्वल टू जीरो पुट करने के बाद चर राशि के हमें अलग-अलग मान प्राप्त होंगे। तो ये जो चर राशि के मान हमें मिले हैं यह पूरे अंतराल को अलग-अलग भागों में विभाजित करेगा। माना कि हमें चर के n मान मिले हैं तो वह पूरा जो अंतराल है यह n प्लस वन भागों में विभाजित होगा। अब इन अलग-अलग अंतरालों में हम एफ डैश एक्स का मान ज्ञात करेंगे और उन मानों की सहायता से हम यह कह पाएंगे कि किस अंतराल में फलन वर्धमान है और किस फलन में ह्रासमान है। तो जैसा कि थोड़ी देर पहले आपने देखा था कि एफ डैश ऑफ एक्स का मान यदि ग्रेटर देन और इक्वल टू जीरो होता है तो उस अंतराल में फलन जो होता है वह वर्धमान होता है। इसी प्रकार यदि f dash of x is greater than zero हो तो उस अंतराल आई में फलन वस्तुतः वर्धमान होता है। इसी प्रकार f dash of x is less than और इक्वल टू जीरो हो तो उस अंतराल आई में फलन ह्रासमान होता है। लेकिन यदि f dash of x is less than zero हो तो इस अंतराल में, तो इस अंतराल आई में फलन जो होता है यह वस्तुतः ह्रासमान होता है। और यदि f dash of x equal to zero मिलता है तो इस प्रकार के जो फलन है यह अचर फलन कहलाते हैं, या फिर उस अंतराल में फलन अचर है। आइए देखते हैं इससे संबंधित प्रश्न जिसमें हम दिए गए फलन का वर्धमान और ह्रासमान को ज्ञात करेंगे। पुनः प्रश्न है कि वे अंतराल ज्ञात कीजिए जिनमें फलन वर्धमान या ह्रासमान है। तो उसमें पहला प्रश्न है five x cube minus fifteen x square minus one twenty x plus three, ये दिया गया फलन है। तो पहले हम यह मान करके चलेंगे कि दिया गया फलन है एफ ऑफ एक्स, ये आपको मिल रहा है five x cube minus fifteen x square minus one twenty x plus three. दोनों पक्षों का अवकलन करेंगे तो लेफ्ट में हमें मिल जाएगा f dash x equal to fifteen x square minus thirty x minus one twenty. अब इस पूरे फलन से आप पंद्रह को उभयनिष्ठ निकाल सकते हैं, मिल जाएगा x square minus two x minus eight. अब ये जो बहुपद हमें मिल रहा है x square minus two x minus eight, इसको हम गुणनखंड के रूप में तोड़ लेते हैं। तो ये मिल जाएगा फिफ्टीन और फिर X square minus four x plus two x minus eight. Fifteen, इसमें से फ़र्स्ट टू टर्म से यदि आप x common लेंगे तो मिल जाएगा x minus four, फिर plus two again x minus four. तो इस प्रकार आगे सॉल्व करने पर आपको मिल जाएगा ये फिफ्टीन, इन दोनों टर्म में x minus four है वो की कॉमन है, और फिर ये x plus two. तो ये जो बहुपद है x square minus two x minus eight, इसको हमने दो पार्ट में या दो गुणनखंड के रूप में स्प्लिट कर लिया है। एक है x minus four और दूसरा है x plus two. तो किसी फलन के वर्धमान या ह्रासमान होने के लिए जब फलन त्रिघातीय हो तो ये हमें मिलता है f dash x equal to zero. तो इस प्रकार ये आप लेकर के सॉल्व करेंगे तो हमें मिल जाएगा fifteen into x minus four into x plus two equal to zero. और अल्टीमेटली आपको सॉल्व करने पर इसके लिए x equal to four मिलेगा और इसके लिए x equal to minus two मिलेगा। दो अलग अलग मान हमें मिल रहे हैं x equal to minus two और फोर। तो ये जो बिंदु है, बिंदु x equal to minus two और x equal to four, यह वास्तविक रेखा जिसे हम आर से भी प्रदर्शित करते हैं, को तीन असंयुक्त अंतराल में विभक्त करता है। अब कौन कौन सा अंतराल है? एक है minus infinity to minus two, दूसरा माइनस टू टू फोर और तीसरा फोर टू इन्फिनिटी में विभक्त करते हैं। अर्थात इसे कुछ इस तरीके से देखिए, मान करके चलते हैं कि ये हमारी वास्तविक संख्या रेखा है, x equal to minus two यहाँ पर है और x equal to four यहाँ पर है, हम ये मान करके चलते हैं। तो देखिए कि ये जो संख्या रेखा है यह तीन पार्ट में डिवाइड हो चुका है, ये फर्स्ट पार्ट, ये मिडिल पार्ट और ये थर्ड पार्ट, ये तीन भाग में डिवाइड हो चुका है। तो यही अंतराल है, ये minus infinity to minus two ये ओपन इंटरवल है, फिर माइनस टू टू फोर ये दूसरा इंटरवल है, और फोर टू इन्फिनिटी ये तीसरा इंटरवल है, और तीनों असंयुक्त अंतराल है, अर्थात इनके बीच में कुछ भी कॉमन नहीं है। जैसे कि आप देख पा रहे हैं कि यहाँ पर ये ओपन इंटरवल है, यहाँ पर भी ओपन इंटरवल है और ये भी ओपन इंटरवल है। तो अब हम एक एक अंतराल में इसकी टेस्टिंग करेंगे। तो इसके बीच में हम कहीं पर जीरो को भी ले लेते हैं। तो अब एक एक अंतराल के लिए हम टेस्ट करेंगे। पहला अंतराल है minus infinity to minus two के लिए।
तो ये जो एफ डैश ऑफ एक्स है ये x प्लस टू और x माइनस फोर, ये ये तो फिफ्टीन कांस्टेंट है, इसके छोड़ देते हैं, x माइनस फोर और ये x प्लस टू, इसका जो मान है देखिए minus infinity to minus two के लिए आप x का कोई भी मान रख दीजिए, यह मान आपको धनात्मक मिलेगा। तो यहाँ पर देखिए x प्लस टू है और यहाँ पर x का मान माइनस टू नहीं हो सकता और माइनस इन्फिनिटी नहीं हो सकता। इसके पहले कोई भी नंबर, फॉर एग्जाम्पल हम माइनस वन ले लेते हैं। तो देखिए minus infinity to minus two के बीच में हम कोई एक नंबर लेकर के टेस्ट करते हैं, माइनस थ्री, माइनस वन जो है इस पॉइंट से राइट की ओर जाएगा, अर्थात वो इस इंटरवल में शामिल होगा, इस इंटरवल में शामिल नहीं होगा। तो माइनस इन्फिनिटी और माइनस टू के बीच में कोई भी एक रैंडम नंबर ले लेते हैं, minus three, minus three plus two करेंगे तो मिल जाएगा, माइनस में हमें संख्या मिलेगी। और यहाँ पर भी जो मान रखेंगे तो सपोज माइनस थ्री यहाँ पर ही पुट करते हैं तो minus three minus four minus seven, तो अल्टीमेटली आपको माइनस साइन मिलेगा। और माइनस और माइनस करके गुणा करने पर हमें जो मान मिलेगा यह धनात्मक होगा। चूंकि एफ डैश एक्स का मान हमें धनात्मक मिल रहा है तो इस वजह से हम लिखेंगे कि f dash x is greater than zero, इस वजह से f dash x greater than zero, इसलिए एफ ऑफ एक्स जो है यह अंतराल minus infinity to minus two में एक वर्धमान फलन है। ये एक अंतराल हो चुका है। अब हम दूसरा अंतराल माइनस टू और फोर के लिए टेस्ट करेंगे। तो कंडीशन वन दे देते हैं और ये कंडीशन टू है। अंतराल माइनस टू फोर के लिए देखिए एफ डैश एक्स जो है ये हमें मिल रहा है एक्स प्लस टू और एक्स माइनस फोर। यहाँ पर माइनस टू शामिल नहीं हो सकता और यहाँ पर फोर शामिल नहीं हो सकता, तो इसके बीच में अगर मैं माइनस वन ले लेता हूँ तो minus one plus two positive number मिलेगा और minus one minus four minus five मिलेगा, अर्थात निगेटिव नंबर मिलेगा। तो इस इंटरवल में ये जो फलन है ये हमें धनात्मक मान देगा और ये जो फलन है ये हमें ऋणात्मक मान देगा। तो अल्टीमेटली हम यह समझ सकते हैं कि यहाँ पर जो मान हमें मिलेगा यह ऋणात्मक होगा। तो इस तरीके से इस इंटरवल में एफ डैश एक्स जो है यह लेस देन जीरो है। तो इस वजह से हम लिखेंगे कि अतः एफ ऑफ एक्स जो है यह अंतराल माइनस टू फोर में एक ह्रासमान फलन है।
अब अंतिम अंतराल बच चुका है फोर टू इन्फिनिटी, इसे देखते हैं। तो ये इसका तीसरा इंटरवल फोर टू इन्फिनिटी के लिए, तो देखिए कि एफ डैश एक्स जो है ये x minus four और x plus two, four से इन्फिनिटी के बीच में हम फोर को नहीं रख सकते और इन्फिनिटी को इस इंटरवल में नहीं रख सकते, फलन में नहीं रख सकते, इसके अलावा कोई भी मान ले सकते हैं। तो चलिए चार से बड़ा एक नंबर ले लेते हैं, सपोज पाँच। तो पाँच ऋण चार करेंगे तो यहाँ पर आपको धनात्मक मान मिलेगा और पाँच धन दो करेंगे तो अगेन हमें धनात्मक मान मिलेगा। तो इस प्रकार हमें जो मान मिल रहा है यह भी धनात्मक है। तो इस इंटरवल में एफ डैश एक्स जो है यह धनात्मक मान दे रहा है, इसलिए हम लिखेंगे कि एफ ऑफ एक्स जो है यह अंतराल फोर टू इन्फिनिटी में एक वर्धमान फलन है। तो यहाँ से यहाँ तक फलन जो था यह वर्धमान था, यहाँ से लेकर के यहाँ तक ह्रासमान था और यहाँ से लेकर के अगेन यहाँ तक के बीच में जो फलन है यह वर्धमान है। तो यह हमने तीन इंटरवल हमें मिले, इसको इस फलन को डिफरेंशिएट करने के बाद फैक्टराइज करेंगे तो एफ डैश एक्स जीरो लेने पर हमें दो बिंदु मिले। ये दो बिंदु जो है इस पूरे वास्तविक रेखा को तीन असंयुक्त अंतराल में बांटा उन्होंने, और उसके बाद हमने अलग-अलग इंटरवल में इसे टेस्ट और हमें अभिष्ट उत्तर मिला। इसमें हमें दूसरा फलन दिया गया है minus two x cube plus three x square plus twelve x plus six. यह फलन कब किस अंतराल में वर्धमान और किस अंतराल में ह्रासमान है यह ज्ञात करना है। तो हम यह लेकर के चलते हैं कि माना f of x equal to minus two x cube plus three x square plus twelve x plus six है। अब हम इसके लिए एफ डैश एक्स निकालते हैं तो मिल जाएगा minus six x square plus six x plus twelve. इस पूरे फलन से हम ऋण छः को उभयनिष्ठ ले सकते हैं, तो ये हमें मिल जाएगा एक्स स्क्वायर माइनस एक्स और माइनस टू। अब इस टर्म को यदि आप फैक्टराइज करेंगे तो आपको मिल जाएगा x plus वन और x minus two. तो यदि हम एफ डैश एक्स को जीरो लेकर के चलें तो इसका मतलब ये कि minus six into x plus one into x minus two is equal to zero. तो इसको सॉल्व करने पर आपको मिल जाएगा x plus one into x minus two equal to zero. और आगे सॉल्व करेंगे तो x equal to मिल जाएगा माइनस वन और टू।
अब ये जो दो बिंदु है, यह संख्या रेखा को तीन भागों में या तीन अलग-अलग असंयुक्त अंतरालों में विभक्त करेगा। चलिए देखते हैं। मान लेते हैं कि ये संख्या रेखा है आर, लेफ्ट में माइनस इन्फिनिटी, राइट में प्लस इन्फिनिटी। लेते हैं कि ये माइनस वन है और टू यहाँ कहीं पर है। तो देखिए ये minus infinity to minus one ये एक इंटरवल हो गया, middle interval minus one to two और तीसरा इंटरवल ये टू टू इन्फिनिटी हो गया। तो इसे हम यह लिखेंगे कि बिंदु x equal to minus one और x equal to to वास्तविक संख्या रेखा को तीन असंयुक्त अंतराल, कौन-कौन से अंतराल है? एक है minus infinity to minus one, दूसरा अंतराल है माइनस वन टू टू और तीसरा अंतराल है टू टू इन्फिनिटी में विभक्त करते हैं। अब इन तीनों इंटरवल में अलग-अलग हम टेस्ट करेंगे कि फलन किस अंतराल में वर्धमान है और किस अंतराल में ह्रासमान है। तो बात करते हैं पहले अंतराल की। अंतराल minus infinity to minus one, open interval है तो ना तो माइनस इन्फिनिटी वैल्यू ले सकते हैं और ना ही माइनस वन ले सकते हैं। तो इस अंतराल में यहाँ पर x प्लस वन है और दूसरा x प्लस टू है, तो x plus one minus infinity और माइनस वन के बीच में लेफ्ट इधर मिल जाएगा minus two, minus three, minus four and so on. तो कोई एक वैल्यू लेकर देखते हैं, minus two suppose, minus two plus one ultimately हमें नेगेटिव नंबर मिलेगा। और दूसरी, दूसरा फलन है x माइनस टू, तो x माइनस टू जो है यह भी हमें ऋणात्मक मान देगा। उदाहरण के तौर पर माइनस टू रखते हैं तो minus two minus two minus four, तो minus four is less than zero. तो इसका मतलब ये कि दोनों मान हमें ऋणात्मक, दोनों फलन हमें ऋणात्मक मान दे रहे हैं। तो इस वजह से हम यह लिख सकते हैं कि दोनों का गुणनफल x प्लस वन और x माइनस टू, यह इन दोनों का गुणनफल हमेशा शून्य से बड़ा मान मिलेगा इस अंतराल में। तो इसका मतलब ये कि अगर इसमें मैं माइनस सिक्स का मल्टीप्लाई कर दूं, माइनस सिक्स का मल्टीप्लाई कर दूं तो ये साइन चेंज हो जाएगा, ग्रेटर देन जो है ये लेस देन साइन में चेंज हो जाएगा। तो इसके लिए हमें यह मिल रहा है कि एफ डैश एक्स जो है यह लेस देन जीरो मिल रहा है। तो इसलिए हम यह लिखेंगे कि एफ ऑफ एक्स जो है यह अंतराल minus infinity to minus one में ह्रासमान फलन है।
अब बात करते हैं दूसरे इंटरवल की। कौन सा अंतराल है? कौन सा अंतराल है? माइनस वन टू टू। इसमें देखते हैं। तो माइनस वन नहीं ले सकते और टू नहीं ले सकते, इसके अलावा कोई भी मान हम ले सकते हैं। तो देखिए इस अंतराल में x plus one की जो वैल्यू है ये आपको धनात्मक मान देगा और x minus two जो है यह ऋणात्मक मान देगा। तो इस प्रकार यदि दोनों का गुणनफल ले लें x plus one और x minus two का, तो ये हमें ऋणात्मक मान ही मिलेगा। और यदि इसमें हम माइनस सिक्स का मल्टीप्लाई कर दें तो ये साइन चेंज हो जाएगा, ग्रेटर देन ज़ीरो हो जाएगा। तो इस प्रकार इस अंतराल में एफ डैश एक्स का जो मान है यह हमें ग्रेटर देन ज़ीरो मिल रहा है। तो इसका मतलब ये कि एफ ऑफ एक्स जो है यह अंतराल माइनस वन टू टू में वर्धमान फलन है। अब तीसरा इंटरवल है अंतराल टू टू इन्फिनिटी में। इस अंतराल में जब हम देखते हैं कि x plus one, देखिए टू नहीं ले सकते और इन्फिनिटी नहीं ले सकते, इसके अलावा कोई भी मान ले लीजिए, सपोज थ्री, तो three plus one four, four जो है ये पॉजिटिव नंबर है, तो हम लिखेंगे x plus one is greater than zero और x minus two, x की value other than two, two से बड़ी कोई भी वैल्यू लेंगे तो x minus two ये भी हमें धनात्मक मान मिलेगा। तो इसका मतलब ये कि दोनों का प्रोडक्ट x plus one और x minus two always greater than zero होगा इस इंटरवल में। अब यदि हम दोनों पक्षों में माइनस सिक्स का मल्टीप्लाई कर दें तो मिल जाएगा minus six into x plus one into x minus two, sign change हो जाएगा, लेस देन ज़ीरो हो जाएगा। तो इस प्रकार इस इंटरवल में हमें एफ डैश एक्स जो है यह लेस देन ज़ीरो मिल रहा है, अर्थात ऋणात्मक मान मिल रहा है। तो हम यह लिखेंगे कि एफ ऑफ एक्स जो है फलन, यह अंतराल टू टू इन्फिनिटी में ह्रासमान फलन है। अब देखिए अंतराल कौन कौन से है जिसमें हमें ह्रासमान मिला है, एक ये इंटरवल है जिसमें हमें ह्रासमान मिला है और दूसरा ये इंटरवल है, अर्थात ये इंटरवल और ये इंटरवल दोनों का यदि हम यूनियन ले लें तो उसमें पूरा फलन हमें ह्रासमान मिलेगा। और माइनस वन टू टू इस इंटरवल में ये जो फंक्शन है यह वर्धमान मान देगा।
प्रश्न दिया गया है कि वे अंतराल ज्ञात कीजिए जिनमें फलन वर्धमान या ह्रासमान है। तो पहला फलन दिया गया है x by two plus two by x where a six where a x is not equal to zero. तो आप देखते आ रहे हैं कि पहला फलन वर्ग बहुपद था, दूसरा त्रिघात वाला फलन था या क्यूबिक पॉलिनोमियल था, और अभी आप देख पा रहे हैं कि ये दोनों दोनों के फॉर्म पर नहीं है, कुछ डिफरेंट फॉर्म पर है। तो इस प्रकार के प्रश्नों के लिए तो माना कि यह फलन एफ ऑफ एक्स है, f of x equal to x by two plus two by x. मान दे दिया गया कि x का मान शून्य नहीं हो सकता, अगर ये शून्य होगा तो टू बाई जीरो इन्फिनिटी मिल जाएगा। तो इस तरीके से फलन इसके लिए परिभाषित नहीं होगा। अब यदि इस दिए गए फलन का हम अवकलन करें तो यह हमें मिल जाएगा वन बाई टू और यह हमें मिल जाएगा minus two by x square. अब एफ डैश एक्स शून्य होगा तो इस प्रकार हमें मिल जाएगा minus one by two minus two by x square equal to zero. Solve करेंगे तो आपको मिल जाएगा one by two equal to two by x square. तिर्यक गुणा करेंगे तो x square equal to four. तो इस तरीके से x equal to plus minus two मिल जाएगा। देखिए एक्स स्क्वायर है और इधर फोर है, तो स्क्वायर रूट लगाएंगे तो प्लस माइनस टू मिल जाएगा। तो इस प्रकार हमें जो मान मिला है ये x equal to minus two और x equal to plus two मिला है। तो इस प्रकार हम आगे लिखेंगे कि बिंदु x equal to minus two और x equal to to वास्तविक संख्या रेखा को या वास्तविक रेखा को तीन असंयुक्त अंतराल, अब कौन कौन से इंटरवल होंगे, एक है minus infinity minus infinity to minus two, दूसरा है माइनस टू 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 और टू टू इन्फिनिटी में विभक्त करते हैं। तो मान के चलते हैं कि ये हमारी वास्तविक रेखा है, ये माइनस इन्फिनिटी और इस डायरेक्शन में प्लस इन्फिनिटी। अब माइनस टू, यहाँ पर हम मान करके चलते हैं कि माइनस टू है और ये प्लस टू है, तो minus two minus infinity minus infinity to minus two ये पहला interval, minus two to two दूसरा इंटरवल और टू टू इन्फिनिटी ये तीसरा इंटरवल। अब एक एक इंटरवल में हम इसे टेस्ट करेंगे। तो अब बात करते हैं कि अंतराल माइनस इन्फिनिटी माइनस टू में तो minus infinity to minus two ये ओपन इंटरवल है, अर्थात माइनस इन्फिनिटी एक्स का मान नहीं ले सकते और ना ही माइनस टू ले सकते हैं। तो इसके बीच में कोई भी एक मान ले, ले लेते हैं, मान लिए माइनस थ्री, हमने ऐसा मान ले लिया। तो यहाँ पर एक्स स्क्वायर माइनस, इसको हम सॉल्व करके ऐसा भी लिख सकते हैं कि x square minus four equal to zero, that implies x plus two into x minus two. तो ये जो फलन है हमें इस तरीके से मिल चुका है, x plus two into x minus two. अब इसमें माइनस थ्री पुट करते हैं तो x प्लस टू जो है माइनस थ्री प्लस टू ये आपको निगेटिव नंबर मिलेगा, और x minus two minus three minus two again negative number मिलेगा। तो इस तरीके से दोनों मान हमें निगेटिव नंबर दे रहे हैं। दोनों का अगर प्रोडक्ट करेंगे तो x प्लस टू और x minus two ये हमें धनात्मक मान देगा। तो इसका मतलब ये कि f डैश एक्स हमने जो निकाला है f डैश एक्स ये हमें धनात्मक मान मिलेगा। तो इस प्रकार हम यह लिख सकते हैं कि इस अंतराल में, कौन सा अंतराल, minus infinity to minus two में एफ ऑफ एक्स अंतराल इसमें वर्धमान फलन है, वर्धमान फलन है। अब दूसरे इंटरवल की बात करते हैं, कौन सा अंतराल, माइनस टू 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 में। अब इस अंतराल में x प्लस टू, देखिए माइनस टू और टू वैल्यू हम नहीं रख सकते। इसके अलावा अगर आप माइनस वन भी रखेंगे तो minus one plus two again आपको पॉजिटिव नंबर मिलेगा। इस प्रकार और भी टेस्ट करेंगे तो सारे इस इंटरवल के बीच में x प्लस टू हमें धनात्मक मान देगा। और x minus two minus one रखते हैं तो minus one minus two minus three, ultimately आपको निगेटिव नंबर मिलेगा। तो इस तरीके से यदि हम दोनों का प्रोडक्ट कर दें x प्लस टू और x माइनस टू का, तो हमें ऋणात्मक मान ही मिलेगा। तो इस प्रकार इस अंतराल में f डैश एक्स जो है यह निगेटिव नंबर मिलेगा। तो हम यह लिख सकते हैं कि f ऑफ एक्स जो है यह अंतराल माइनस टू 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 में ह्रासमान फलन है। अब तीसरा अंतराल बच चुका है, अंतराल टू टू इन्फिनिटी में। देखिए इस अंतराल में x plus two, two value, x की वैल्यू हम टू नहीं रख सकते और ना ही इन्फिनिटी रख सकते। कोई भी एक वैल्यू मान के चलते हैं कि तीन है, तीन और दो पाँच, अर्थात इसके लिए आपको धनात्मक मान मिलेगा। और x minus two. तो अगर तीन मान रखते हैं तो तीन ऋण दो, एक एक जो कि धनात्मक संख्या है। तो इस प्रकार ये कि x plus two और x minus two दोनों का गुणनफल हमें शून्य से बड़ा मान मिलेगा, अर्थात धनात्मक मान मिलेगा। तो इस प्रकार हम ये लिख सकते हैं कि f डैश एक्स जो है इस इंटरवल में पॉजिटिव है, तो इसलिए f of x अंतराल टू टू इन्फिनिटी में वर्धमान फलन है। तो देखिए, एक अंतराल minus infinity to minus two इसमें अवर्धमान है और दूसरा टू टू इन्फिनिटी, इन दोनों का यूनियन लेंगे तो इस इंटरवल में फलन वर्धमान होगा और माइनस टू टू इस इंटरवल में फलन जो है यह ह्रासमान होगा। तो इसे आप समराइज करके लिखना चाहें तो लिख सकते हैं कि अतः फलन एफ ऑफ एक्स अंतराल वर्धमान वाला अंतराल है minus infinity to minus two union two to infinity में वर्धमान तथा माइनस टू टू में ह्रासमान है। इसमें दूसरा प्रश्न दिया गया है x plus one का पावर थ्री और x minus one का पावर थ्री। ये फलन किस अंतराल में धनात्मक, ये फलन किस अंतराल में वर्धमान और किस अंतराल में ह्रासमान है, यह हमें ज्ञात करना है। तो इसके लिए हम यह मान करके चलते हैं कि दिया गया फलन है एफ ऑफ एक्स, ये x plus one का क्यूब और ये x minus one का क्यूब। तो इस तरीके से यदि इसे हम लिखना चाहें तो लिख सकते हैं x plus one into x minus one whole power three, और इसे और सरल करना चाहें तो हम लिख सकते हैं x square minus one whole power three. देखिए a plus b into a minus b, a square minus b square. तो इस तरीके से हमने लिख लिया इसको x square minus one whole power three. अब यदि इस दिए गए फलन का हम अवकलन कर दें तो मिल जाएगा three into x square minus one का पावर टू, और एक्स स्क्वायर का अवकलन करेंगे तो मिल जाएगा two x, three into two करेंगे तो मिल जाएगा six x into x square minus one power two. अब इसे लिख सकते हैं six x into x plus one into x minus one whole power two, या फिर six x into x plus one का पावर टू और ये एक्स माइनस वन का पावर टू।
ये है एफ डैश एक्स का मान। अब एफ डैश एक्स का मान यदि हम शून्य लेकर के चलें तो इसका मतलब ये कि six x into x plus one का whole square into x minus one का whole square equal to zero, that implies x into x plus one का square to x minus one का square is equal to zero. अब स्क्वायर है तो इस प्रकार इसे और आगे सरल करने पर हमें मिल जाएगा x plus one to x into x minus one equal to zero. तो इसका मतलब ये है कि इसे सरल करने पर आपको मिल रहा है x equal to minus one इसके लिए, फिर इसके लिए ज़ीरो और इसके लिए वन। तो अब ये जो पॉइंट है माइनस वन ज़ीरो वन, यह अंतराल को चार असंयुक्त अंतराल में विभक्त कर रहा है। तो इसे हम लिखेंगे कि बिंदु x equal to minus one, x equal to zero और x equal to one वास्तविक रेखा को चार असंयुक्त अंतराल minus one to zero, zero to असंयुक्त अंतराल। अब एक हम संख्या रेखा बनाते हैं, ये माइनस इन्फिनिटी है और इस डायरेक्शन में प्लस इन्फिनिटी है, ये वास्तविक संख्या रेखा है। मान लेते हैं कि ये माइनस वन है, यहाँ पर ज़ीरो है और यहाँ पर ये वन है। तो पहला इंटरवल यहाँ से यहाँ तक, दूसरा interval minus one to zero तक, तीसरा इंटरवल ज़ीरो टू वन तक और चौथा इंटरवल वन टू इन्फिनिटी तक। तो चार असंयुक्त अंतराल minus infinity to minus one, minus one to zero, zero to one तथा वन टू इन्फिनिटी में विभक्त करते हैं। चलिए अब एक एक करके अंतराल की बात करते हैं और उसमें हम टेस्ट करेंगे कि कौन से इंटरवल में जो फलन है यह वर्धमान है और कौन से में ह्रासमान। तो minus infinity to minus one इस इंटरवल में हमें जो फलन है, ये फलन, इस फलन को हमें टेस्ट करना है। इसमें x plus one का जो मान है इस इंटरवल में x का जो मान है यह ऋणात्मक है, x प्लस वन का जो मान है यह भी ऋणात्मक है और x माइनस वन भी ऋणात्मक है। अब देखिए तीनों मान हमें ऋणात्मक मिल रहे हैं तो इनका गुणनफल भी ऋणात्मक मिलेगा, अर्थात x into x plus one into x minus one is less than zero, that implies f dash x is less than zero. इस स्थिति में फलन जो होता है यह ह्रासमान फलन होता है। तो इस प्रकार हम लिखेंगे कि फलन f ऑफ x अंतराल minus infinity to minus one में ह्रासमान है, या फिर आप लिख सकते हैं कि ह्रासमान फलन है। दूसरा, दूसरा इंटरवल है माइनस वन टू जीरो। अब देखिए माइनस वन नहीं रख सकते और जीरो नहीं रख सकते, तो इसके बीच में जो नंबर है वो हमें निगेटिव नंबर ही मिलेगा। अब निगेटिव नंबर मिलेगा, इसका मतलब ये कि x is less than zero होगा और x प्लस वन ये हमें धनात्मक मान देगा और x माइनस वन ये आपको ऋणात्मक मान देगा। तो देखिए ये ऋणात्मक मान, ये ऋणात्मक मान, दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो आपको धनात्मक मान मिलेगा, और अगेन ये भी धनात्मक मान, तो इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो धनात्मक मान ही मिलेगा। तो इस तरीके से हम ये लिख सकते हैं कि x into x plus one into x minus one is greater than zero, अर्थात एफ डैश एक्स जो है यह धनात्मक मान हमें दे रहा है। तो इस प्रकार हम लिखेंगे कि फलन एफ ऑफ एक्स अंतराल माइनस वन टू जीरो में वर्धमान, वर्धमान फलन है। ये दो अंतराल हमने टेस्ट कर लिए, तो पहले में यह ह्रासमान है और दूसरे, पहले में ह्रासमान और दूसरे में वर्धमान है। अब तीसरे और चौथे इंटरवल में टेस्ट करेंगे। तीसरा इंटरवल, अंतराल ज़ीरो टू वन में, ज़ीरो टू वन में x का जो मान होगा यह धनात्मक होगा, x plus one का जो मान होगा यह भी धनात्मक होगा और x minus one का जो मान होगा यह आपको ऋणात्मक मान देगा। ये धनात्मक मान, ये धनात्मक मान, दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे धनात्मक मान मिलेगा और इसके साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो ऋणात्मक मान मिलेगा। तो इस प्रकार हम यह लिख सकते हैं कि x into x plus one into x minus one is less than zero. इसका मतलब ये कि f डैश एक्स जो है यह ऋणात्मक मान हमें दे रहा है। तो इस प्रकार हम यह लिखेंगे कि फलन f ऑफ़ x अंतराल ज़ीरो टू वन में ह्रासमान है। तो इस इंटरवल में यह ह्रासमान है, इस इंटरवल में इसमें ह्रासमान, इसमें वर्धमान, इसमें फिर से ह्रासमान। अब अंत, अगला अंतिम अंतराल बच चुका है, बचा हुआ है अंतराल वन टू इन्फिनिटी में। देखिए इसमें x जो है यह धनात्मक मान देगा, x plus one भी धनात्मक मान देगा और x minus one ये भी हमें धनात्मक मान देगा। तो सभी मान धनात्मक मिल रहे हैं तो सबका गुणा करेंगे तो x into x plus one into x minus one ये भी हमें धनात्मक मान देगा। तो इस प्रकार ये कि f डैश एक्स जो है इस इंटरवल में धनात्मक मान हमें देगा। तो हम लिखेंगे कि फलन f ऑफ़ x अंतराल वन इन्फिनिटी में वर्धमान फलन है। तो देखिए यहाँ पर वर्धमान के लिए जो इंटरवल आ रहा है ये है माइनस वन टू ज़ीरो और यूनियन वन टू इन्फिनिटी, और ह्रासमान के लिए कंडीशन आ रहा है minus infinity to minus one और ज़ीरो टू वन। तो इस इंटरवल में फलन जो है यह वर्धमान है और इस इंटरवल में जो फलन है यह ह्रासमान फलन है। फिर एक अलग प्रकार का फलन दिया गया है, यह फलन है x minus two upon x plus one. यहाँ पर भी इस फलन का हमें वर्धमान और ह्रासमान अंतराल ज्ञात करना है। माना कि f of x equal to है x minus two upon x plus one. तो ये हमें f ऑफ़ x दिया गया है। यदि हम f डैश एक्स अर्थात फलन का अवकलन करें तो ये हमें मिल जाएगा x प्लस वन का होल स्क्वायर, फिर ये x प्लस वन, फिर अंश का अवकलन ये आपको मिल जाएगा वन माइनस x minus two और फिर हर का अवकलन, ये आपको मिल जाएगा वन। तो इस प्रकार इसको सॉल्व करेंगे तो मिल जाएगा x plus two, फिर ये माइनस एक्स माइनस और minus plus two upon x plus one का whole square. Minus x plus x cancel हो जाएगा, one plus two that is three, three upon x plus one का होल स्क्वायर। इस तरीके से हमें ये फलन मिल रहा है और ये हमें मिल रहा है एफ डैश एक्स। तो यहाँ से आप यह देख सकते हैं कि यह जो फलन है x equal to minus one रख देंगे यहाँ पर तो ये हमें जीरो मिल जाएगा और something upon zero that will be infinity, या फिर हम दूसरे शब्दों में यह कह सकते हैं कि यह फलन अपरिभाषित होगा। तो इसे हम लिखेंगे शब्दों में कि यह स्पष्ट है कि, कि फलन f of x x equal to minus one पर अपरिभाषित है और इसके अतिरिक्त x के सभी वास्तविक मानों के लिए एफ डैश एक्स का जो मान है यह हमें धनात्मक मान मिलेगा। तो इस प्रकार हम यह लिख सकते हैं कि f dash x x equal to minus one के अतिरिक्त x के सभी वास्तविक मानों के लिए वर्धमान है। और यही हमें ज्ञात करने के लिए कहा गया था कि फलन किस अंतराल में वर्धमान है और किस अंतराल में फलन ह्रासमान है। प्रश्न दिया गया है कि सिद्ध कीजिए कि फलन आर पर वर्धमान है, जिसमें पहला फलन दिया गया है four x cube minus six x square plus three x plus twelve. माना कि f of x equal to है four x cube minus six x square plus three x plus twelve. अब इस फलन का हम अवकलन करते हैं तो मिल जाएगा twelve x square minus twelve x plus three. इस पूरे फलन से हम तीन को उभयनिष्ठ ले सकते हैं तो मिल जाएगा three into four x square minus four x plus one. अब यदि इस फलन पर आप ध्यान दें तो ये एक पूर्ण वर्ग फलन है और इसे हम लिख सकते हैं थ्री इंटू ये है टू एक्स माइनस वन का स्क्वायर। देखिए टू एक्स का स्क्वायर करेंगे तो मिल जाएगा फोर एक्स स्क्वायर, फिर बी स्क्वायर करेंगे तो ये प्लस वन और माइनस टू ए बी करेंगे तो माइनस फोर एक्स। तो इस तरीके से एफ डैश एक्स हमें मिल रहा है three into two x minus one का होल स्क्वायर, ये हमें फलन मिल रहा है। अब यहाँ पर x का आप कोई भी मान दे दीजिए, अल्टीमेटली यह मान हमें धनात्मक मान ही मिलेगा, क्योंकि यहाँ पर वर्ग है। और यदि आप तो इसे हम यह लिखेंगे कि यह फलन या फिर जो कि एफ डैश एक्स, एक्स के प्रत्येक वास्तविक मान के लिए के लिए धनात्मक है, अर्थात f dash x is greater than zero. तो इस प्रकार यह सिद्ध होता है कि दिया गया फलन एफ ऑफ एक्स आर पर वर्धमान है। इसमें दूसरा प्रश्न दिया गया है कि सिद्ध कीजिए कि फलन f of x equal to one minus x cube minus x का पावर सेवन आर पर ह्रासमान है। तो दिया है, हम यह फलन को एफ ऑफ एक्स मान करके चलते हैं, one minus x cube minus x power seven. तो यदि इस फलन का हम अवकलन करें तो ये शून्य मिल जाएगा और ये माइनस थ्री एक्स स्क्वायर, और इसको सॉल्व करेंगे तो सेवन एक्स का पावर सिक्स। यदि इन दोनों फल, दोनों पदों से माइनस साइन को हम कॉमन ले लें तो मिल जाएगा three x square plus seven x का पावर सिक्स। तो आप ये देख पा रहे हैं कि x के किसी भी मान के लिए यह जो फलन है यह हमें ऋणात्मक मान दे रहा है। तो इसे लिखेंगे कि जो कि x के प्रत्येक वास्तविक मान के लिए ऋणात्मक है, क्योंकि x का पावर टू, पावर टू है, इस वजह से यहाँ पर x का कोई भी मान दे दीजिए आपको धनात्मक मान मिलेगा। यहाँ पर x का पावर सिक्स, x का जो घात है यह सम संख्या है, तो x के स्थान पर आप धनात्मक संख्या लिखिए या ऋणात्मक संख्या लिखिए, यह पूरा मान आपको धनात्मक संख्या देगा। और माइनस के साथ मल्टीप्लाई हो जाने के कारण एफ डैश एक्स का जो मान होगा यह आपको ऋणात्मक मान मिलेगा। तो इस प्रकार हम यह लिखेंगे कि f dash x is less than zero, इसलिए जो फलन है f of x यह r पर ह्रासमान है और यही हमें सिद्ध करने के लिए कहा गया था। अगला प्रश्न दिया गया है, सिद्ध कीजिए कि x के सभी मानों के लिए e का पावर x एक वर्धमान फलन है। तो f of x जो है यह e का पावर x है और जैसा कि आप जानते हैं कि इस फलन का अवकलन करने पर भी आपको e का पावर x मिलेगा। और इस प्रकार के फलन का आपने विस्तार देखा है। E का पावर x होता है one plus x plus x square upon two का factorial plus x cube upon three का फैक्टोरियल प्लस x का power four upon four factorial and so on, ये अप टू इन्फिनिटी जाता है। तो इस प्रकार यहाँ पर आप यह देख पा रहे हैं कि x के प्रत्येक धनात्मक मान के लिए यह पूरा का पूरा फलन जो है यह धनात्मक मान दे रहा है। तो इसे हम लिखेंगे कि स्पष्ट है कि for x is greater than zero अर्थात x के सभी धनात्मक मानों के लिए f dash x is greater than zero, इसलिए x is greater than zero के लिए जो f of x है अर्थात e का पावर x, यह एक वर्धमान फलन है और यही हमें सिद्ध करने के लिए कहा गया था। अब बात करते हैं x equal to zero के लिए। तो x equal to जब जीरो पुट करेंगे तो e का पावर x अर्थात e का पावर जीरो और e का पावर जीरो आपको मिल जाएगा वन। तो इस प्रकार x equal to zero पर भी e का पावर x जो फलन है यह एक वर्धमान फलन है। पहला मान जब x का मान धनात्मक है, दूसरा जब x का मान शून्य है और तीसरा जब x का मान ऋणात्मक है। तो यदि x is less than zero तब हम यह रिप्लेसमेंट करके चलेंगे कि x का मान जो है यह माइनस वाई है, जहाँ पर y जो है यह धनात्मक संख्या है या y is greater than zero है। तो इस प्रकार f dash x equal to e का पावर x और e का पावर x, x के स्थान पर आप माइनस वाई रखेंगे और इसे हम लिख सकते हैं वन अपॉन ई का पावर y। अब यह धनात्मक संख्या है, e का पावर y जो कि जो कि धनात्मक संख्या है, अर्थात f dash x जो है यह भी हमें धनात्मक मान मिल रहा है, इसलिए x is less than zero पर फलन e का पावर x एक वर्धमान फलन है। तो इस प्रकार आपने देखा कि जब x का मान शून्य से बड़ा है, जब x का मान शून्य है और जब x का मान शून्य से छोटा है, अर्थात ऋणात्मक मान है, इन सभी मानों पर हमें फलन जो है यह वर्धमान मिल रहा है। तो इसे लिखेंगे, अतः x के सभी मानों के लिए e का पावर x एक वर्धमान फलन है और यही हमें सिद्ध करने के लिए कहा गया था। प्रश्न दिया गया है कि सिद्ध कीजिए कि closed interval zero to pi by two में y equal to four sine theta upon two plus cos theta minus cos minus theta, theta का एक वर्धमान फलन है। तो पहली बात यह कि जो फलन दिया गया है इसे हम लिखते हैं, दिया है कि y equal to four sine theta upon two plus cos theta minus theta. अब इन दोनों को हम x के सापेक्ष, इन दोनों फलनों को लेफ्ट और राइट दोनों साइड को हम थीटा के सापेक्ष अवकलन करते हैं। तो थीटा के सापेक्ष जब लेफ्ट हैंड साइड का अवकलन करेंगे तो मिल जाएगा d y by d theta equal to, हर में जो राशि है यह इसका वर्ग होगा और फिर two plus cos theta into d by d theta of four sine theta, फिर minus four sine theta d by d theta of two plus cos theta.
अब इसे हम सरल करते हैं। ये टू प्लस कॉस थीटा और फोर साइन थीटा का अवकलन करेंगे तो फोर तो कांस्टेंट है, साइन थीटा का आपको मिल जाएगा कॉस थीटा, और फिर ये minus four sine theta, two तो कांस्टेंट है, ये ज़ीरो हो जाएगा, और कॉस थीटा का अवकलन करने पर आपको मिल जाएगा माइनस साइन थीटा, तो zero minus sine theta whole upon two plus cos theta का होल स्क्वायर। आगे जब सॉल्व करेंगे तो इसको मल्टीप्लाई कर देते हैं, two into four that is eight cos theta और four cos theta into cos theta तो आपको मिल जाएगा फोर कॉस स्क्वायर थीटा, और फिर माइनस फोर साइन थीटा का मल्टीप्लाई ज़ीरो से तो ज़ीरो, और फिर इस टर्म के साथ तो माइनस और minus plus four sine square theta upon two plus cos theta का होल स्क्वायर है। यहाँ पर ये माइनस थीटा भी है तो इसका अवकलन करेंगे तो वन मिल जाएगा, यहाँ पर ये माइनस वन और अगेन ये माइनस वन। अब देखिए कि ये इन दोनों पदों में यदि आप फोर कॉमन ले लें तो ये हमें मिल रहा है cos cos square theta plus sine square theta. जैसा कि आपको पता है कि sine square theta plus cos square theta equal to one होता है, यह त्रिकोणमितीय सर्वसमिका है, तो उसका उपयोग करके हम लिख सकते हैं eight cos theta plus four, और यदि हम एलसीएम लेकर के सॉल्व करेंगे तो इसका जो लघुत्तम समापवर्त्य है ये मिल जाएगा टू प्लस कॉस थीटा का होल स्क्वायर, और ये माइनस वन है तो इसके साथ मल्टीप्लाई हो जाएगा तो टू प्लस कॉस थीटा का होल स्क्वायर। तो इस तरीके से ये हमें मिल रहा है d y by d theta, d y by d theta, ये मान हमें मिल रहा है। अब देखिए इसको हम एक्सपैंड करके पहले सॉल्व करेंगे। ये है आपका eight cos theta plus four minus two का स्क्वायर फोर, कॉस थीटा का स्क्वायर कॉस स्क्वायर थीटा और टू ए बी, तो two two four cos theta, then whole upon two plus cos theta का होल स्क्वायर। आगे सॉल्व करते हैं, d y by d theta equal to eight cos theta plus four और फिर माइनस के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस फोर और फिर minus cos square theta, minus और माइनस, माइनस और plus minus, minus four cos theta, then whole upon two plus cos theta का होल स्क्वायर। ये प्लस फोर और माइनस फोर कैंसिल हो जाएगा। इसके बाद ये एट कॉस थीटा और माइनस फोर कॉस थीटा तो आपको मिल जाएगा four cos theta minus cos square theta whole upon two plus cos theta का होल स्क्वायर। इन दोनों फलनों में से, दोनों पदों में से हम कॉस थीटा को कॉमन ले सकते हैं, तो हम लिखेंगे d y by d theta equal to cos theta into four minus cos theta whole upon two plus cos theta whole square. मान करके चलते हैं कि ये समीकरण एक है। तो हमें अब d y by d theta या फिर इसे आप वाई डैश लिख सकते हैं, इसका मान अलग अलग इस प्रकार ज्ञात करना है कि जिसके लिए हम d y by d theta interval वह ज्ञात करना है जिसके लिए d y by theta d theta का मान धनात्मक, ऋणात्मक या शून्य हो। तो जैसा कि आपको यह पता है कि प्रश्न में दिया गया है closed interval zero to pi by two, तो अंतराल zero to pi by two में कॉस थीटा का मान जो होता है यह हमेशा greater than or equal to zero मिलता है। इसे हम दूसरा समीकरण देते हैं। जिस प्रकार आपको यह पता है कि minus one is less than or equal to cos theta is less than or equal to one. इस कंडीशन की वजह से हमें कॉस थीटा का मान हमेशा चार से छोटा मिलेगा। Zero is greater than or cos theta is greater than or equal to zero. So इससे हम कंक्लूजन ये निकाल सकते हैं कि कॉस थीटा का जो मान है वह हमेशा चार से छोटा होगा और शून्य से बड़ा होगा, ये मान दिया हुआ है। तो इस तरीके से हम ये लिख सकते हैं कि zero is less than four minus cos theta. Four minus cos theta का जो मान है यह शून्य से बड़ा होगा, ये वाला मान। और यह मान करके चलते हैं कि ये तीसरा है, तीसरा इनइक्वलिटी है। तो दो और तीन से क्या हम यह कंक्लूजन निकाल सकते हैं कि cos theta into four minus cos theta is greater than or equal to zero. मान के चलते हैं कि ये चौथी इनइक्वलिटी है। देखिए दूसरे और तीसरे को हमने मल्टीप्लाई कर दिया तो left hand side left hand side के साथ ऑपरेट होगा और right hand side right hand side के साथ ऑपरेट होगा। तो ये कॉस थीटा और ये जो मान है फोर माइनस कॉस थीटा, दोनों को मल्टीप्लाई करने पर जो मान हमें मिल जाएगा यह हमेशा greater than or equal to zero होगा। और इसके अलावा एक और कंडीशन है कि टू प्लस कॉस थीटा का होल स्क्वायर है, यह मान भी हमें शून्य से बड़ा मिलेगा। मान लेते हैं कि ये पांचवी इनइक्वलिटी है, तो हमारी चौथी इनइक्वलिटी इससे हम अंश को कवर कर सकते हैं और पांचवी इनइक्वलिटी से हम हर को कवर कर सकते हैं। तो इसका मतलब ये कि जो हमें अनुपात दिया गया है d y by d x का, यह हमेशा greater than or equal to zero होगा इस इंटरवल में। किस इंटरवल में? Zero to pi by two interval में। तो इसे हम लिखेंगे कि समीकरण एक से dy by d theta is equal to cos theta into four minus cos theta upon two plus cos theta का whole square. It is always greater than or equal to zero, समीकरण चार और पाँच से। तो इसका मतलब ये कि यहाँ से हम कंक्लूजन निकाल सकते हैं कि dy by d theta is always greater than or equal to zero in the given interval zero to pi by two. तो इस प्रकार हम यह लिखेंगे कि अतः दिया गया फलन अर्थात y equal to four sine theta upon two plus cos theta minus theta अंतराल हमें क्लोज इंटरवल दिया गया था zero to pi by two में वर्धमान है और यही हमें सिद्ध करने के लिए दिया गया था।